हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ की हिंदी उसके बारे में जानेंगे। गदखंड है, गदखंड में स्टार्टिंग में आते हैं चैप्टर वन, sharm vibhajan or jati pratha. sharm vibhajan or jati pratha के लेखक कौन है? तो ये हम सभी जानते हैं कि भीमराव अंबेडकर साहब है। अब देखते हैं सीधे डायरेक्ट क्वेश्चन पे। बुद्धिज्म और कम्युनिज्म किनकी रचना है? तो बुद्धिज्म और कम्युनिज्म डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की है। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Who are Shudras किनकी रचना है? तो ये भी हमारे भीमराव अंबेडकर जी की है। अगला क्वेश्चन है, मानव मुक्ति के पुरोधा किसे कहा गया है? तो मानव मुक्ति का पुरोधा भी भीमराव अंबेडकर को कहा गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत में जाति प्रथा का प्रमुख कारण क्या है? तो भारत में जाति प्रथा का प्रमुख कारण है बेरोजगारी। ठीक, देखिए जितना भी हम क्वेश्चन करा रहे हैं सभी बोर्ड मॉडल बोर्ड में पूछा हुआ प्रश्न है। यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया है। ठीक, जाति प्रथा स्वाभाविक विभाजन नहीं है, क्यों? तो जाति प्रथा जो है स्वाभाविक विभाजन नहीं है क्योंकि यह रुचि पर आधारित नहीं होने के कारण ये स्वाभाविक विभाजन नहीं है। इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर डी। अगला क्वेश्चन है, sharm vibhajan or jati pratha के लेखक कौन है? ये बहुत बार पूछा गया है। ठीक है, दो हज़ार बीस में पूछा गया है, दो हज़ार तेईस में भी पूछा गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी। अगला क्वेश्चन है, लेखक की दृष्टि में विडंबना की बात क्या है? लेखक की दृष्टि में विडंबना की बात क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जातिवाद की पोषकों की कमी नहीं है। अगला क्वेश्चन चलते हैं, लेखक की दृष्टि में आदर्श समाज कैसा होना चाहिए? लेखक की दृष्टि में आदर्श समाज जिसमें स्वतंत्रता हो, समता हो और भ्रातृत्व की भाव हो, यानी कि सभी को स्वतंत्रता मिले, समता एक समान रहे और भ्रातृत्व यानी भाई की तरह मिलजुल कर रहे। अगला क्वेश्चन है, लेखक बेरोजगारी का प्रमुख और प्रत्यक्ष कारण किसे मानते हैं? देखिए दो हज़ार अठारह में पूछा गया है, लेखक बेरोजगारी का प्रमुख और प्रत्यक्ष कारण किसे मानते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जाति प्रथा को, आंसर सी। अगला क्वेश्चन है, अंबेडकर की दृष्टि में भाईचारे का वास्तविक रूप कैसा होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अंबेडकर की दृष्टि में भाईचारे का वास्तविक रूप कैसा होता है, प्रश्न था हमारा। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? दूध और पानी के मिश्रण की तरह। भाईचारा का अर्थ ही ऐसे दोनों ऐसे घुल मिल जाए जैसे किसी को पता ही ना चले। भारतीय संविधान के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका किनकी है? तो आप सभी भी जानते हैं कि भारतीय संविधान के लेखक कौन है? भीमराव अंबेडकर जी हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। सभ्य समाज की आवश्यकता क्या है? इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी, यानी श्रम विभाजन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित रचनाओं में कौन सी रचना अंबेडकर की है?
तो इनमें से कौन है, आप सभी बताइएगा थोड़ा। इसका सही आंसर हो जाएगा इनमें सभी है। इनकी रचना है the caste in India, दूसरा भी है the untouchables you are they, तीसरा भी है who are Shudras, यानी कि इनमें से सभी है। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक सभ्य समाज श्रम विभाजन को आवश्यक क्यों मानता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कार्यकुशलता के लिए। जो आधुनिक सभ्य समाज है इस श्रम विभाजन को आवश्यक क्यों मानता है? कार्यकुशलता के लिए मानता है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, sharm vibhajan or jati pratha पाठ बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर किस भाषा को संपादित अंश है, यानी कि किस अंश से लिया गया है? ठीक, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option C, annihilation of caste से लिया गया है। अगला क्वेश्चन है, प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद अंबेडकर उच्चतर शिक्षा प्राप्त करने के लिए कहाँ गए? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, न्यूयॉर्क गए थे। यानी कि प्राइमरी शिक्षा लेकर सेकेंडरी शिक्षा के लिए इन्होंने न्यूयॉर्क गए, यानी उच्चतर शिक्षा के लिए। अगला क्वेश्चन है, अंबेडकर के चिंतन और रचनात्मकता के लिए प्रेरक व्यक्ति कौन थे? ठीक, तो इनमें से तीनों थे, बुद्ध जी थे, कबीरदास भी थे, ज्योतिबा फुले भी थे, यानी कि इनमें से सभी हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, जाति पाति तोड़क मंडल भाषण लाहौर में कब हुआ? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा अठारह का सी, यानी कि उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में। जाति पाति तोड़ने के लिए भीमराव अंबेडकर ने भाषण कब दिए? लाहौर में दिए, और ये दिए थे उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में। sharm vibhajan or jati pratha क्या है? तो sharm vibhajan or jati pratha जो है तो ये निबंध है। ठीक, अगर कोई पूछे कि sharm vibhajan or jati pratha के लेखक कौन है तो भीमराव अंबेडकर है, और ये sharm vibhajan or jati pratha जो है ये निबंध है। ठीक, अगला क्वेश्चन है, अंबेडकर के भाषण एनिहिलेशन ऑफ कास्ट को किसने हिंदी में रूपांतरण किया, यानी हिंदी में ट्रांसफर किए? ठीक, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ललई सिंह यादव। ललई सिंह यादव ने एनिहिलेशन ऑफ कास्ट को इंग्लिश में लिखे हुए थे, तो इनको हिंदी में ट्रांसफर कौन किए? ललई सिंह यादव किए थे। अगला क्वेश्चन है, अंबेडकर का जन्म किस परिवार में हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, दलित परिवार में, यानी छोटे जाति में पैदा हुए थे, लेकिन इनका सोचने का जो क्षमता था, कैपेसिटी, वो बहुत हाई लेवल का था। ठीक, अगला क्वेश्चन है, लेखक को इस युग में कहाँ पर विडंबना दिखाई देता है? लेखक को सबसे बड़ी विडंबना दिखाई देता है जातिवाद में। जब कोई भी व्यक्ति जाति की बात करता है तो उनको विडंबना जैसे फील होता है, यानी महसूस होता है। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर अंबेडकर के माता का नाम क्या था? तो डॉक्टर अंबेडकर के माता का नाम जो है वो है भीमाबाई। भीमराव अंबेडकर का नाम भीमराव अंबेडकर हो गया और इनकी माता का नाम है भीमाबाई। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर अंबेडकर ने पी एच डी की उपाधि कब धारण की? तो इन्होंने पी एच डी की उपाधि पी एच डी की उपाधि इन्होंने उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में प्राप्त की है। अगला क्वेश्चन है, the caste in India their mechanism इनकी रचना है। तो इंग्लिश में जितना भी दिया होगा वो सभी मैक्सिमम करके भीमराव अंबेडकर का ही है, क्योंकि इन्होंने सभी रचनाएं इंग्लिश में किए थे। ठीक, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी भीमराव अंबेडकर जी। अगला क्वेश्चन है, आदर्श समाज स्वतंत्रता, समता, भ्रातृत्व पर आधारित होता है, किसने कहा था? भीमराव अंबेडकर जी ने कहा था, ऑप्शन बी। डॉट डॉट पेशे का दोषपूर्ण पूर्व निर्धारण करती है कौन? तो ये करती है जाति प्रथा। जाति प्रथा ही क्या करता है ना कि पेशे का दोषपूर्ण पूर्ण निर्धारण करती है। अगला क्वेश्चन है, जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक क्या बना हुआ है? यहाँ पर डॉट डॉट दिया है तो यहाँ पर हो जाएगा हम लोगों का ऑप्शन सी, जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक प्रत्यक्ष और प्रमुख कारण बनी हुई है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ठीक, अगला क्वेश्चन है, मूल नायक क्या है? तो मूल नायक एक पत्रिका लिखे हैं। ठीक, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, भीमराव अंबेडकर की मृत्यु कब और कहाँ हुआ? तो भीमराव अंबेडकर की मृत्यु जो हुआ वो उन्नीस सौ छब्बीस सॉरी उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी दिल्ली में हुआ। भीमराव अंबेडकर की मृत्यु कब हुआ? उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी दिल्ली में दिल्ली में हुआ। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कब हुआ? तो भीमराव अंबेडकर का जन्म आप भी जानते हैं कि चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ? तो भीमराव अंबेडकर जी का जन्म महू मध्य प्रदेश में हुआ। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, महू मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर अंबेडकर ने किस पत्रिका का संपादन किया? तो इन्होंने अंबेडकर ने किस पत्रिका का संपादन किया? ठीक है, क्वेश्चन देख कर ही मारना। तो इन्होंने बहिष्कृत भारत एक पत्रिका लिया, ठीक, जिसका संपादन इन्होंने किए थे, बहिष्कृत भारत यानी कि भारत छोड़ो। भारतीय संविधान का निर्माता किसे कहा जाता है? तो भारतीय संविधान के निर्माता जो है वो कौन है? पहले भी हम बता चुके हैं कि भारतीय संविधान के निर्माणकर्ता हो या भारतीय संविधान के लेखक कौन है, तो ये भी भीमराव अंबेडकर साहब जी हैं। ठीक, अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर अंबेडकर का वाङ्मय हिंदी के कितने खंडों में प्रकाशित हो चुकी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हम लोगों का ऑप्शन डी, यानी इक्कीस खंडों में प्रकाशित हो चुका है। अगला क्वेश्चन चलते हैं, अगला क्वेश्चन है, आधुनिक सभ्य समाज कार्यकुशलता के लिए किसे आवश्यक मानता है? आधुनिक जो सभ्य समाज है कार्यकुशलता के लिए किसे आवश्यक मानता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी श्रम विभाजन। श्रम विभाजन को कार्यकुशलता के लिए अच्छा मानते हैं। डॉक्टर अंबेडकर के पिता का नाम क्या था? तो डॉक्टर अंबेडकर के पिता का नाम रामजी सकपाल था। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जाति प्रथा और श्रम विभाजन के साथ साथ किसकी रूप लिए हुए हैं? जो जाति प्रथा है वो किसका रूप लिया हुआ है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, श्रम विभाजन का। श्रम विभाजन का रूप लिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस प्रथा को आर्थिक पहलू से भी खतरनाक माना यानी डेंजर माने हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जाति प्रथा। भीमराव अंबेडकर ने किस प्रथा को आर्थिक पहलू से भी डेंजर खतरनाक माना है? तो यह है जाति प्रथा। अगला क्वेश्चन है, किनके प्रोत्साहन पर बाबा साहेब अंबेडकर उच्चतर शिक्षा हेतु न्यूयॉर्क गए? तो ये गए थे बड़ौदा नरेश के कहने पर इन्होंने उच्चतर शिक्षा के लिए न्यूयॉर्क गए थे। अगला क्वेश्चन है, आर्थिक पहलू से भी जाति प्रथा क्या है? हानिकारक है। आप सभी भी जानते हैं कि आर्थिक पहली पहलू से भी जाति प्रथा क्या है? हानिकारक है। अगला क्वेश्चन है, सच्चे लोकतंत्र का पर्याय यानी लोकतंत्र का पर्याय क्या हो जाएगा? और सबसे बड़ी बात रही कि सच्चे लोकतंत्र का पर्यायवाची होता है भाईचारा। लोकतंत्र का अर्थ ही होता है एक साथ मिलजुल कर रहना, सभी को आज़ादी, फ्रीडम। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, भाईचारा। अगला क्वेश्चन है, बाबा साहेब द्वारा रचित पुस्तक कौन कौन सी है? तो आपको पहले भी बोल चुके हैं कि जितना भी इंग्लिश में दिया हो, जैसे जेनेसिस एंड डेवलपमेंट इंग्लिश में लिखा हुआ है, ठीक, बट इसको हिंदी में ट्रांसफ़र करके लिखा हुआ है। बुद्धिज्म और कम्युनिज्म और बुद्धा एंड his Dhamma, यानी कि इनमें से सभी होगा। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। sharm vibhajan और jati pratha शीर्षक किसके द्वारा हिंदी में रूपांतरित है? इसके पहले भी करा चुके हैं कि sharm vibhajan और jati pratha जो है इंग्लिश में लिखे गए थे, बट उसको हिंदी में ट्रांसफ़र कौन किए थे? ललई सिंह यादव किए थे। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। हिंदी में जब रूपांतरण की बात आए तो ललई सिंह यादव, लेकिन sharm vibhajan और jati pratha के लेखक कौन है? ठीक, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, श्रम विभाजन सॉरी भीमराव अंबेडकर जी। यहाँ पर रूपांतरण दिया है तो इसका अर्थ होता है कि ललई सिंह यादव किए थे ट्रांसफर। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक मनु कहा गया है। आधुनिक मनु किसे कहा गया है? तो ये कहा गया है भीमराव अंबेडकर को, यानी कि अंबेडकर जी को।
विडंबना का अर्थ क्या होता है? विडंबना का अर्थ आप सभी भी जानते हैं कि विडंबना का अर्थ उपहास होता है। क्या होता है? उपहास। अगला क्वेश्चन है, भारत की राष्ट्रीय क्षमता पर पूर्ण विकास किस व्यवस्था में संभव है? तो भारत की जो राष्ट्रीय क्षमता है इसका पूर्ण विकास समाजवादी व्यवस्था में संभव है, क्योंकि समाज के अंदर जितने भी रहते हैं वो सभी को फ्रीडम होता है ना, जिससे कि क्या होगा कि राष्ट्र की विकास होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सैंतालीस का ऑप्शन सी, समाजवादी व्यवस्था। इसी तरह और भी वीडियो। ओके ओके फ्रेंड्स, तो इतना पर फिनिश करते हैं। अगला क्वेश्चन के लिए नेक्स्ट वीडियो देख लीजिएगा। Okay, thank you.